दूद के साथ कहला खाने का फाइज़ा तो आपने कूप सुना होगा लेकिन इसके नुक्षण से शाइदी आप वाकिप हो आम तोर गर दूद के साथ कहला खाने को उर्जा से फारपूर माना जाता है कुछ पत्रे लोग शरीर पर चरवी बढ़ाने के लिए दूद और केले का 7 करते हैं दूद और केले का मिसर्ण यानि बनाना से स्वाद में अच्छा लगता है लेकिन ये शहत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है अगर आप दूद और केले का 7 करना चाहते हैं तो पहले दूद पीले इसके बाद 20-25 मिनिट बाद केला खा लें बनाना से पाचन केले को परभावित करता है जिससे आपकी नीन का सेडूल भीगड़ सकता है आईर्मेट के नुसार दूद और केला खाने से विक्ति की पाच्छा सकती कमज़र पढ़ जाती है ऐसे में टॉक्सिक्स बेदा होते हैं और साइंस पर एलर्जी जैसे ही समश्या हो सकती है इसका लाव अगर आपको या आपके गर में किसी को अस्तमा की समश्या है तो ऐसे विक्ति को दूद और केले का सेवन नहीं करना चाहिए बिरसल पर केले को एक साथ खाने से कप की समश्या बढ़ जाती है और ये कप अस्तमा रोगी के लिए परिसानी बढ़ा दिता है ऐसे में रोगी को सांच लेने में भी परिसानी होती है आयरवेट के लुसार केले और दूद एक साथ सेवन करने से शरीर में विसेले तच्पों का परभाव बुत्पन होने लगता है इससे सरीर के दमाग अंगों की पराण ली पर बुरा असर पड़ता है केला और दूद खाने से सरीर बारी-बारी बना रहता है और इससे दिमाग के समता पर भी परभाव पड़ता है तो दोस्तों आज के इ सब्सक्राब करना ना प्लिए